आज बनाने जा रही हूँ मैं करेले की कलौंजी, या आप इसे भरवा करेले भी बोल सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होते हैं और रोटी या पराठे के साथ ये बहुत बढ़िया लगते हैं। और बनके कुछ देखिए इस तरीके से तैयार होते हैं यहाँ पे लास्ट में जब ये बनके आता है तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। देखिए मैंने 500 ग्राम यहाँ पे जो है करेला लिया हुआ है, धो लिया है अच्छे से और मैं कुछ भी इसका जो छिलका वगैरह है वो उतारने वाली नहीं हूँ। इसको हम ऐसे ही डायरेक्ट बनाएँगे क्योंकि सारे विटामिन्स वगैरह तो निकल ही जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब इसका जो है अंदर के जो ये बीज है ना, ये हम निकाल लेंगे ये चम्मच की सहायता से। आप चाकू से भी निकाल सकते हैं। तो ये सारा निकाल लेती हूँ, फिर मैं बताती हूँ आगे आपको क्या करना है। पहले यहाँ पे सारे जो करेले हैं ना, इनको मैं निकाल लेती हूँ बीज से सारा। इसे चाहे तो आप ऐसे बनाइए, चाहे आप इसे डायरेक्ट भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने बीज अलग कर लिया और यहाँ पे करेले अलग पड़े हुए हैं। तो करना क्या है, यहाँ पे आप ये बीज में और करेले में हम डाल देंगे नमक, थोड़ा-थोड़ा नमक यहाँ पे डाल देंगे इसमें और मिक्स करके इसको अच्छे से रख देंगे जब तक हम करेंगे फिर मसाले की तैयारी आगे। जब तक मसाला तैयार करेंगे तब तक इसे हमें इस तरीके से छोड़ देना है। अच्छे तरीके से ये नमक लगा के यहाँ पे इसको आप छोड़ सकते हैं। कई लोग इसे काफ़ी देर तक, घंटे घंटे तक छोड़ देते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। यहाँ पे आप 10 से 12 लहसुन कलियाँ ली हैं, एक कच्चा आम मैंने पूरा लिया हुआ है वो डाल देंगे, छोटा सा कच्चा आम था। डेढ़ चम्मच यहाँ पे मैंने लिया है सौंफ और इसी के साथ यहाँ पे डाल रही हूँ मैं एक चौथाई चम्मच अजवाइन डाल देंगे और एक चौथाई चम्मच हल्दी और यहाँ पे मिर्ची है आधा चम्मच, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर है। नमक डालेंगे यहाँ पे स्वाद के अनुसार, तो नमक यहाँ पे डालिएगा क्योंकि आम खट्टा है तो नमक थोड़ा सा इसमें ज़्यादा यूज़ होगा। अगर कच्चा आम नहीं है तो आप नींबू का या आमचूर का भी प्रयोग कर सकते हैं इसमें। मसाला पिस गया है और यहाँ पे देखिए अब इसको मैं ना धो लेती हूँ अच्छे तरीके से, नमक जितना भी लगा हुआ है ना अच्छे तरीके से धो के इसको साइड में रखेंगे। कढ़ाई में डालेंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल और जो मसाला पीसा है ना अभी वो डाल के इसमें हम अच्छे से इसको भूनेंगे। तो मसाले से एकदम पानी हमें सुखा देना है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी जार में डाल के सारा मसाला मैंने निकाल लिया है। अब यहाँ पे देखिए अच्छे से भूनती जा रही हूँ उसको, मसाला एकदम सूख जाएगा। और इसके बाद अब डाल दूँगी यहाँ पे जो हमने करेले के बीज निकाल के रखे थे वो भी इसमें डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत बढ़िया करेले जो हैं भरवा वो बन के तैयार होंगे। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से बीच बीच में चलाते हुए मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से भून लिया है और देखिए पूरा पानी सूख गया है और एकदम ये अच्छे से आ, मसाला जो है भुन चुका है। तो इसको अब निकाल लेते हैं। तो कच्चा आम अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें खटाई भी डाल सकते हैं आ, और चाहे तो इसमें आप नींबू का रस या आमचूर पाउडर जो आपके पास है वो आप डाल सकते हैं। मसाला मैंने निकाल लिया है।
और अब यहाँ पे करेले मैंने धो ही लिए थे अच्छे तरीके से। तो अब यहाँ पे मसाला इसमें हम भरते हैं अच्छे तरीके से। तो मसाला यहाँ पे भर लेते हैं। देखिए चम्मच की सहायता से भर लेती हूँ क्योंकि मसाला बहुत ज़्यादा गर्म है। तो यहाँ पे इस तरीके से मसाले को मैं जो है भर लेती हूँ। आप चाहे तो हाथ से भी अच्छे से भर सकते हैं, लेकिन छोटा चम्मच से यहाँ पे अच्छे से भर जाएगा। तो यहाँ पे आप ये जो चीज़ बना रहे हैं ना, ऐसे ही आप परवल की kalonji में भी बना सकते हैं। सेम यही प्रोसेस रहेगा और बहुत टेस्टी यहाँ पे हमारी kalonji बनके तैयार होगी। तो यहाँ मैंने देखिए इस तरीके से सारे जो परवल हैं वो भर लिए हैं। अब यहाँ पे देखिए कढ़ाई में मैं इसको ऐसे डायरेक्ट डाल रही हूँ। अभी मैं यहाँ पे तेल वगैरह नहीं डालने वाली हूँ, पहले मैं सारा यहाँ पे करेले को कढ़ाई में रख दूँगी। उसके बाद फिर ऊपर से मैं यहाँ पे ना सरसों का तेल इस पर थोड़ा सा डाल दूँगी। बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है, थोड़ा सा ही यहाँ पे मैं देखिए स्प्रिंकल कर रही हूँ। अब यहाँ पे ना इसको मैं थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पे करके ना इसको ढक दूँगी ताकि करेले एक साइड से अच्छे से पक जाएँ। तो यहाँ पे देखिए एक साइड से अच्छे से पक जाएँगे ना तो फिर इसको मैं इसको पलट अलट पलट करके इसको अच्छे तरीके से हम सेकेंगे धीमी धीमी आँच पे। जितना आप इसको धीमी धीमी आँच पे भूनेंगे ना, करेले में जो कड़वापन है ना वो अपने आप ही चला जाता रहेगा। तो यहाँ पे देखिए इसको अच्छे तरीके से अलट पलट के हम भून रहे हैं। ये ध्यान रखना है आपको, इसको थोड़ा सा तेज़ नहीं भुनेंगे, अगर तेज़ आंच पे भुनेंगे तो ये जल जाएगा। तो ये ध्यान रखना है आपको, धीमे धीमे आंच पे इसको अच्छे से हमें भुनना है। तो बस मैं इसको दोबारा से ढक दे रही हूँ। और अब देखिए लास्ट मैंने इसको ढका है, इसके बाद मैं इसको ढकूँगी नहीं। और करेले का देखिए कलर चेंज हो गया है। तो बस यहाँ पे अब इसको अच्छे से भुनना है यहाँ पे, ताकि करेले पे अच्छे से स्पॉट्स आ जाए। और मीडियम टू लो फ्लेम की बीच में इसको अब यहाँ पे हम अच्छे से भुनेंगे। तो यहाँ पे देखिए आप चाहें तो इसको नॉन स्टिक कढ़ाई में भी आ, कर सकते हैं, लेकिन लोहे की कढ़ाई में जो है खाना बहुत हेल्दी रहता है सब्जी वगैरह। तो यहाँ पे हमारी पर करेले की kalonji जो है बनके तैयार है। चलिए इसको सर्व करते हैं। देखिए कितना बढ़िया यहाँ पे करेले जो है बनके तैयार है। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye.